तो ऑस्ट्रेलिया और वेस्टइंडीज के बीच में पहला टी ट्वेंटी मैच जो कि 9 फरवरी को एक बज के तीस मिनट से दोपहर में होने वाला है, ओवल हॉबर्ट में ये मैच खेला जाएगा। और सबसे पहले यहाँ के मौसम के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए एक जानकारी दे दें कि इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक गिव अवे होने वाला है और वो गिव अवे उसी को मिलेगा जो कि इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखेगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो को लाइक करेगा। उसके अलावा इस वीडियो को जो शेयर करेगा उसी को गिव अवे मिलेगा और लकी ड्रॉ के द्वारा उसका नाम यहाँ पर निकाला जाएगा। तो आपको पूरा वीडियो ध्यान से पूरा देखना है और साथ ही साथ लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करके रखना है, तभी आपका नाम विनर में आ सकता है। और इसका इन्फॉर्मेशन अपने टेलीग्राम चैनल पर मैं उपलब्ध करवाऊंगा, तो आप टेलीग्राम चैनल पर जुड़े रहिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यहीं पर मैं वीडियो में भी बता दूंगा। आगे बढ़ते हैं, मौसम के बारे में सबसे पहले बात करेंगे। तो मौसम जो यहाँ पर होने वाला है वो बिल्कुल क्लियर होने वाला है। दिन में यहाँ पर अच्छी खासी धूप रहने वाली है, शाम को टेम्परेचर और ज़्यादा डाउन जाएगा, सत लगभग पंद्रह चौदह पंद्रह डिग्री के आसपास का टेम्परेचर मैच के टाइम पर होने वाला है। बारिश के ज़्यादा चांस तो नहीं रहेंगे, लेकिन ह्यूमिडिटी कहीं ना कहीं सत्तर परसेंट के आसपास मैच में रहने वाली है। तो मौसम लगभग मिला के ठीक रहने वाला है, लेकिन जो भी टीम टॉस जीतेगी वो सेकेंड बैटिंग करने जाएगी, चूंकि ओस कासर ग्राउंड पर साफ साफ देखा जाएगा और शायद बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम को यहाँ पर फायदा हो सकता है। ओवरऑल यहाँ पर टोटल जो बारह मैच खेले गए हैं उसमें से सात मैच फर्स्ट बैटिंग टीम ने यहाँ पर विनिंग किए हैं, बाकी के मैच यहाँ पर बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम को जीत मिली है। लेकिन ये रात और डे नाइट का मैच है, रात वाला मैच है, इसी वजह से सेकेंड बैटिंग को यहाँ पर फायदा होने वाला है। उसके अलावा बात करेंगे टोटल जो है यहाँ पर पिछला दस मैच खेला गया, उन दस मैच में पचपन विकेट फास्ट बॉलर ने जबकि सत्तावन विकेट स्पिनर के खाते में गया। अगर दोनों के परसेंटेज आप देखो तो कहीं ना कहीं पचास पचास परसेंट दोनों को मदद मिलता हुआ नजर आया, तो यहाँ पर लगभग दोनों के लिए बराबर मदद रहने वाला है। उसके अलावा फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो कहीं ना कहीं एक सौ तिरपन का और सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ अड़तीस का होने वाला है। हाईएस्ट टोटल दो सौ तेरह रन इस ग्राउंड का है, जबकि लोएस्ट टोटल इक्यावन रन इस ग्राउंड का देखने को मिला है। उसके अलावा बात करेंगे एक सौ अस्सी हाईएस्ट चेस यहाँ पर किया गया, जबकि एक सौ नवासी रन को यहाँ पर उन्यासी रन को यहाँ पर अब तक डिफेंड भी किया गया। तो इन चीज़ों को भी ध्यान में रखना है, मतलब यहाँ पर दो सौ प्लस का भी स्कोर बनता है, लेकिन लोएस्ट स्कोर भी यहाँ पर जो बना है वो फिलहाल के लिए चेस किया गया था साउथ अफ्रीका ने जिम्बाब्वे के खिलाफ किया था वर्ल्ड कप दो साल पहले की बात है। उसके अलावा हम बात करेंगे इस ग्राउंड पर रिसेंटली जो मैच खेले गए हैं, जिसमें कि बिग बैश लीग दो हज़ार चौबीस तेईस सौ चौबीस सीजन का मैच खेला गया था, जिसमें हॉबर्ट और एडिलेड के बीच में मैच हुआ, सेकंड बैटिंग आठ विकेट से विनिंग किया। हॉबर्ट और सिडनी थंडर के बीच में मैच हुआ, सात विकेट से हॉबर्ट ने जीता। उसके अलावा डीएलएस से मेलबर्न ने बाद में बल्लेबाजी करके इस ग्राउंड पर मैच विनिंग किया था। तो ये सारे मैच तीनों जो खेले गए वो लगभग सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम ने यहाँ पर विनिंग किया। ओवरऑल ऑस्ट्रेलिया ने जो अपना पिछला टोटल पांच टी ट्वेंटी मैच खेला है उसमें से मात्र एक मैच में इंडिया के खिलाफ जीत मिली थी, बाकी के मैचों में उसको हार झेलनी पड़ी थी। जो वर्ल्ड कप के बाद इंडिया के साथ पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज थी, एकमात्र मैच जिसमें कि ग्लेन मैक्सवेल ने जितवाया था सेंचुरी लगा करके। उसके अलावा बात करेंगे वेस्टइंडीज टीम ने पिछला जो अपना टोटल पाँच मैच खेला टी ट्वेंटी का, उसमें से दो मैच में इंग्लैंड के खिलाफ हार मिली, बाकी के मैचों में वो जीत दर्ज करती हुई नजर आई। उसके अलावा दोनों टीम के बीच में जो अब तक के हेड टू हेड के टोटल पिछले दस मैच हुए, उसमें से ऑस्ट्रेलिया ने टोटल चार मैच जीता, जबकि वेस्टइंडीज ने छह मैच जीते हैं। और उसके अलावा अगर बात करेंगे, ऑस्ट्रेलिया लगातार पिछला तीन मैच वेस्टइंडीज के ऊपर जीत दर्ज कर चुकी है। ओवरऑल रिसेंट जो परफॉर्मेंस ऑस्ट्रेलिया का रहा वो काफ़ी बेहतर रहा। लेकिन हम पिछले दो मैच के बारे में बात करेंगे, इन दो मैच में कौन कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस एक दूसरे के खिलाफ किया है। तो सबसे पहले हम पहले टी ट्वेंटी मैच जो दो हज़ार बाईस में पाँच अक्टूबर को हुआ था उसके तरफ चलते हैं। तो वेस्टइंडीज ने एक सौ पैंतालीस फर्स्ट बैटिंग करके बनाए नौ विकेट के नुकसान पर। काइल मेयर्स ने उनतालीस बनाए थे, ओडेन स्मिथ ने सत्ताईस रन बनाए थे, जॉश हेजलवुड को तीन विकेट, पैट कमिंग्स को दो विकेट मिला था। ऑस्ट्रेलिया टीम एक सौ छियालीस रन बना सकी थी इस मैच में। उसके अलावा बात करेंगे जीत दर्ज करी एरोन फिंच ने अट्ठावन, जो खेलेगा नहीं, मैथ्यू वेड ने उनतालीस रन नॉट आउट किए थे। उसके अलावा अलजारी जोसेफ को दो विकेट और सेल्डन कॉट्रेल को दो विकेट मिला था। दूसरे मैच की तरफ चलते हैं तो उस मैच में ऑस्ट्रेलिया एक सौ अठहत्तर बनाई फर्स्ट बैटिंग करके, डेविड वार्नर ने पचहत्तर रन बनाए जो इस मैच में भी खेलते नजर आएंगे। टिम डेविड ने बयालीस रन बनाए थे, अलजारी जोसेफ को तीन विकेट, ओबेद मोकाई को दो विकेट मिला। वेस्टइंडीज की टीम की तरफ से बात करेंगे तो एक सौ सैंतालीस बने थे, जिसमें जॉनसन चार्ली ने उनतीस, अकील हुसैन ने पच्चीस बनाए, मिचेल स्टार्क को चार विकेट, पैट कमिंग्स को दो विकेट मिला। पैट कमिंग्स भी लगातार इस टीम के अगेंस्ट परफॉर्मेंस करते हैं, अलजारी जोसेफ हो गए, डेविड वार्नर इस टीम के अगेंस्ट हमेशा चलता है। तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, जिसके बारे में थोड़ा सा और हम डिटेल में समझेंगे। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने ओवरऑल जो अपना पिछला टोटल दस मैच खेला उसमें से छह मैच जीते, एक सौ छियासी का एवरेज स्कोर इसका नजर आता है, दो सौ छब्बीस हाईएस्ट स्कोर, जबकि एक सौ चौवन लोएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया की टीम का नजर आता है। वेस्टइंडीज की टीम की बात करूं, उसने जो टोटल अपना पिछला दस मैच खेला उसमें से छह मैच जीते, एक सौ सत्तर का एवरेज स्कोर, दो सौ बाईस का हाईएस्ट, एक सौ तैंतीस का लोएस्ट स्कोर यहां पर देखने को मिला। उसके अलावा ग्राउंड पर ओवल में जो दोनों टीम का अब तक का हेड टू हेड मैच हुआ है या जो भी यहाँ पर मैच खेले हैं, ऑस्ट्रेलिया ने अपना पिछला टोटल तीन, उसमें से टोटल तीन के तीन मैच जीते, एक सौ चौरासी का एवरेज स्कोर, दो सौ तेरह हाईएस्ट, एक सौ इकसठ का लोएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया की टीम का ग्राउंड पर नजर आया। जबकि वेस्टइंडीज ने यहां पर टोटल जो चार मैच खेले उसमें मात्र एक मैच में जीत मिली, एक सौ उनतालीस का एवरेज स्कोर, एक सौ तिरपन का हाईएस्ट, एक सौ अठारह का लोएस्ट स्कोर देखने को मिला। आप बात करेंगे prediction की, कौन सी टीम यहां पर मैच विनिंग कर सकती है, तो सिंपल सी बात है, जो भी टीम सेकंड बैटिंग करने जाएगी वो ऑस्ट्रेलिया की टीम हो या वेस्टइंडीज की टीम हो, उसको यहाँ पर जीतने के चांसेस काफी ज्यादा, यहाँ तक कि सत्तर परसेंट सेकेंड बैटिंग टीम यहाँ पर मैच विनिंग करेगी, जबकि फर्स्ट बैटिंग के लिए मात्र तीस परसेंट यहाँ पर विनिंग परसेंटेज रहेगा। ओवरऑल एडवांटेज थोड़ा सा ऑस्ट्रेलिया को रहेगा, होम ग्राउंड का असर देखने को मिलेगा। लोग लेकिन दोनों टीमों के स्क्वाड के बारे में बात करें तो मिचेल मार्श, शॉन एबॉट, उसके अलावा Josh Jason Behrendorff, Tim David, Nathan Ellis, उसके अलावा Josh Hazlewood, Travis Head, Josh Inglis, Glenn Maxwell, Matthew Short, Marcus Stoinis, उसके अलावा Matthew Wade, David Warner, Adam Zampa जैसे प्लेयर आपको नजर आएंगे। जबकि हम बात करेंगे वेस्टइंडीज की टीम की तरफ से रोमन पोवेल, शे होप, उसके अलावा Johnson Charlie, Roston Chase, Jason Holder, Akeal Hosein, Alzarri Joseph, Brandon King, Kyle Mayers, Gudakesh Motie, Nicholas Pooran, Andre Russell, उसके अलावा Sherfane Rutherford, Romario Shepherd, Odean Smith, सारे प्लेयर्स ये सब आपको नजर आएंगे। बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से जो करंट फॉर्म के बेस पे जिन प्लेयर को हमें टीम में रखना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहिए, उसमें मिचेल स्टार्क, मिचेल मार्श एक प्लेयर नजर आएंगे जिनको आपको टीम में रखना चाहिए। पांच टी ट्वेंटी मैच में दो सौ उनसठ रन रिसेंट बना चुके हैं, जबरदस्त फॉर्म में है। निकोलस पूरन का परफॉर्मेंस तो आप सबको पता है, लगातार रन बना रहे हैं टी ट्वेंटी में, I L twenty में भी बहुत गजब का परफॉर्मेंस निकोलस पूरन का देखने को मिला। उसके अलावा हम बात करेंगे ट्रेविस हेड। ट्रेविस हेड का वैसे देखा जाए तो कुछ इस समय करंट फॉर्म थोड़ा सा खराब जरूर चल रहा है, पर इसको टीम में ट्राई जरूर कीजिएगा, बेहतरीन ऑलराउंडर है। ब्रेंडन किंग की बात करूं, ब्रेंडन किंग का भी अभी इंग्लैंड के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस था। ओवरऑल वनडे मैच में तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कुछ खास परफॉर्मेंस किया नहीं है। मिचेल मार्श को आप कैप्टन कर सकते हैं, निकोलस पूरन को कैप्टन कर सकते हैं। शॉन एबॉट की बात करूं, ये भी कैप्टन के लिए बढ़िया होगा। बॉलिंग में आप ट्राई कर सकते हैं जेसन बेहरेनडॉर्फ एक बेहतरीन प्लेयर, अकील हुसैन को आप टीम में ट्राई कर सकते हैं, रोमारियो शेफर्ड को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं जो परफेक्ट होने वाला है। उसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल अगर आपको खेलते नजर आते हैं तो ग्लेन मैक्सवेल को आप टीम में कैश कैप्टन कर सकते हैं, वो भी बहुत ही बेहतरीन हो सकते हैं इस मैच के लिए। और उसके अलावा मैथ्यू वेड को आप वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। एडम जंपा का, की बात करेंगे लेकिन उनको टीम में आप रख सकते हो। और डेविड वार्नर को वाइस कैप्टन अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, चूंकि I L twenty में भी डेविड वार्नर का कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। मैथ्यू वेड की बात करेंगे, रिसेंट अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने बिग बैश लीग में किया। निकोलस पूरन का भी परफॉर्मेंस ओवरऑल ठीक ठाक ही देखने को मिला, जो कि मैंने बताया। ट्रेविस हेड का कुछ बड़े शॉट्स नहीं आए लेकिन लगभग ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनका भी रहा है। डेविड वार्नर जो I L twenty के सारे मैच खेले उसमें आखिरी मैच में जरूर सत्ताईस में बयालीस रन अबू धाबी के खिलाफ बना के गए थे। उसके अलावा रोमन पोवेल की बात करेंगे, एक दो मैच में परफॉर्मेंस रोमन पोवेल का अच्छा आया, बाकी ओवरऑल I L twenty खराब ही गया। Marcus Stoinis South Africa league में खेल रहे थे, जहां पर आखिरी मैच में जरूर अच्छा परफॉर्मेंस किया है। बल्लेबाजी में बाकी गेंदबाजी में थोड़े बहुत ठीक ठाक रहे। आंद्रे रसेल की बात करेंगे, लगातार बल्ले से भी बॉल से भी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने करके दिखाया, बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा है। मार्कस स्टोइनिस खैर एम आई सिटी के खिलाफ, सनराइज ईस्टर्न कैप पॉल के खिलाफ भी बढ़िया विकेट निकालते नजर आए, तो मार्कस स्टोइनिस का भी फॉर्म बहुत जबरदस्त है, जीएल के लिए ट्राई कर सकते हैं एज ए कैप्टन। उसके अलावा मिचेल मार्श बेहतरीन प्लेयर हो सकते हैं, जिनका परफॉर्मेंस आप सब देख ही रहे हैं, गजब का नजर आता है। जेसन होल्डर भी I L twenty में गजब के फॉर्म में नजर आए, बल्लेबाजी में भी गेंदबाजी में भी विकेट निकालते नजर आए, तो इनको आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। मिचेल मार्श वैसे इस मैच में बॉलिंग जरूर करेंगे, दो से तीन ओवर की बॉलिंग आपको दे सकते हैं, खास करके अगर, अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करने के लिए जाती है तो। बॉलिंग में बात करूं, अल्जारी जोसेफ को आप टीम में ट्राई कर सकते हैं, जेसन बेहरेनडॉर्फ, उसके अलावा नाथन एलिस, ये तीनों बॉलर बहुत ही बेहतरीन होने वाले हैं। बाकी इस मैच की जो हेड टू हेड की टीम है वो मैं यहाँ प्रोवाइड करता हूँ, और साथ ही साथ जो स्मॉल लीग की टीम है वो टेलीग्राम पर मिलेगी। Current pitch report, lineup, playing eleven सब कुछ टेलीग्राम पर मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक यहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। पीजेसीएल फैंटेसी prediction नाम से टेलीग्राम चैनल है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। गिव अवे के लिए पूरा वीडियो देखना मस्ट है, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, ये सारी चीज़ें मस्ट है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना ही रखना है। और उसके अलावा विनर का जो भी अनाउंसमेंट होगा वो मैं टेलीग्राम पर अपडेट दूंगा, उनको मैं इन्फॉर्म करूंगा, उनको गिव अवे दिया जाएगा। तो thank you so much channel subscribe करके वीडियो को लाइक करने के लिए।